सीबी सेवर्ट्स में आपका स्वागत है तो हम पढ़ने थे क्लास 7 साइंस का थर्ड जेप्टर इसका नाम है हीट और इसकी एक वीडियो अप्लोड हो चुकी है अगर आपने नहीं देखा तो दिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा वहाँ से देख सकते हो आज एक नए टॉबिक स्टार्ट करेंगे 3.2 मेजरिंग टंपरेचर अब टंपरेचर कैसे मेजर करते हैं कैसे नापते हैं चली वो सीखते हैं क्या कभी आपने थर्मोमीटर को देखा है याद कर हो आपको या आपके फैमिली में किसी को फीवर आया हो बुखार आया हो तो फिर उसमें हम टंपरेचर कैसे मेजर करते हैं तो वो यह थर्मोमीटर जो हमारी बौडी का टंपरेचर मेजर करता उसको us소 साद्धानी से अगर आपके पास थर्मोमीटर नहीं है तो अपने फ्रेंड बगरा से मांग सकते हो, एक जो क्लिनिकल थर्मोमीटर है वो किछ इस तरह से दिखता है, जैसा कि आपको उपर फिगर बनी हुई है, ठीक है? तो चली मैं आपको दिखाता हूँ, क्लिनिकल थर्मोमीटर के अंदर एक हिस्सा ये देख सकते हो, जो की ग्लास का बना हुआ है, ये लंबा सा होता है, और अगर एसे साइट से दिखाऊं तो ये पतला सा होता है, ठीक है? लॉंग होता है, नेरो होता है, और ग्लास का बना होता है, वही ये वाला एक हिस्सा है, इसको हम बल्ब कहते हैं, इस ब temperature कम ज़ादा होता है, तो उसके हिसाब से भी move करती है, अगर temperature increase होगा तो यह mercury ऐसे आगे निकल के यहाँ पर इस पतले वाले जो अंदर वाला tube है, yellow color वाला इसमें move करेगी, और temperature कम होगा तो यह पीछे की तरफ जाएगी, यहाँ पर यह जो mercury की पतली सी line है, end होती है, वही आ और नीचे वाली जो scale है, वह Fahrenheit शो करती है, यह 94 से लेके 100 degree Fahrenheit दिखाएगी, अब देखो इस bulb से mercury निकलेगी, और एक पतली सी line आपको यहाँ दिखरी होगी, यहाँ से होते हुए इस yellow वाले tube के अंदर जाएगी, और इसको मैं थोड़ा सा और करीब करके दिखाऊ, इसको मैं थोड़ा सा ऐसे घुमाना पड़ेगा, तो आपको ही दिखेगा, यह देखो, यह चमकती हुई line बीच में दिखरी है न, यही आपकी mercury है, जहाँ ही खतम हो रही है, जिसे यह वाले point में यहाँ पर ही खतम हो रही है, तो उपर देख लो कितना degree है, लगभग लगग यह 36 degree है यह से थोड़ा सा कम भी समझ सकते हो, तो जहाँ पर ही चमकती हुई line जो कि mercury की है, खतम होती है, वही हमको temperature बताएगा, नीचे वाली Fahrenheit की है, तो आप देख सकते हो Fahrenheit scale वाले पर आप मेजर कर सकते हो, कितना degree Fahrenheit आएगा, तो इस तरीके से हम reading देखते हैं, तो यही सब हमने दे आपका mercury होता है, बल्ब के बाहर आपको small shining thread of mercury can be seen, बल्ब के बाहर हिससे में आप देखोगे, पतली सी line जा रही होती है, जिसको यहाँ पर shining thread कहा है, चमकता हुआ एक धागा टाइप का है, वो धागा नहीं है, बल्कि mercury है, जो पतली सी line बना कर जा रहा है, तो वो आपको मिलेगा, अगर आप mercury के thread को नहीं देख पा रहे हो, तो उसको rotate करो, जैसे कि मैंने करके आपको दिखाया था, तो फिर आपको दिखने लगेगा, आपको thermometer पर scale भी मिल जाएगी, तो वो scale जो कि हम use करते हैं, वो आपकी Celsius scale है, जिसको degree Celsius से denote किया गया है, यह जो छोटा सा O type क बना है, यह 0 type का बना है, इसको हम degree पढ़ते हैं, ठीक है, और उसके बाद जो लिखा हुआ है, C, इसका मतलब Celsius, जैसे अलग-अलग चीज के नापने की एक unit होती है, वो अलग-अलग unit में हम measure करते हैं, वो अलग-अलग unit में हम measure करते हैं, जिसमें से आपका एक degree Celsius है, अब मुझे हो इस सोच रहा है कि दो scale बनी है थर्मोमीटर पे, मैंने जैसे आपको दिखाया था है, एक तो degree Celsius वाली और नीचे साइड में degree Fahrenheit वाली, उपर फिगर में बही शो किया गया है, तो कौन वाले से वो reading ले, कि कि किसी भी चीज का जो temperature है, वो किसमें बाता है, degree Celsius बता है कि Fahrenheit बता है, तो पहली ने उसको बता है, कि इंडिया के अंदर हमने Celsius स्केल को adopt किया है, तो हमें उसी स्केल पर read करना चाहिए, यानि अगर आपको एक object दे दिया जाया, कोई भी चीज दे दिया जाया, और थर्मोमीटर दे दिया जाया, और आपसे कहा जाए कि measure करो, तो ना किसमें बताएंगे, degree Celsius में, अचा जो दूसरी वाली स्केल है, उसकी range आप देखो, कहा से कहा तक है, 94 से 108 degree is the Fahrenheit scale, जिसको degree Fahrenheit हम short में लिखते हैं, ये पहले यूज की जाती थी, यानि पहले हम Fahrenheit के अंदर reading देते थे, अब इंडिया ने के adopt के लिए है, degree Celsius, लेकिन आप आज के time में भी देखो, commonly हम degree Fahrenheit ही यूज करते हैं, जैसे किसी को fever होता है, तो आज भी हम Fahrenheit scale ही यूज करते हैं, लेकिन जो standard हमारे country ने adopt किया है, वो degree Celsius का है, क्योंकि पहले Fahrenheit यूज हो रहा था, तो वही आदत बनी हुई है, तो यहां से question बन सकता है, कि इंडिया के अंदर कौन सी scale को adopt किया गया है, reading लेने के लिए, तो बता देना आप Celsius scale को, एक question ऐसे मन सकता है, कि जो clinical thermometer है, उस पे कौन सी दो scale दी होती है, तो एक तो Celsius scale होती है, दूसरी Fahrenheit scale होती है, अब जो clinical thermometer होता है, वो read करता है temperature from 35 degree Celsius to 42 degree Celsius, तो यह most important है, आप से पूछ तिया जाए, कि बताओ, clinical thermometer के अंदर 35 degree Celsius से लेके 42 degree Celsius तक यह range है, और Fahrenheit scale जो हमारी clinical thermometer पे होती है, उसकी range क्या है, ए 94 से 108 degree Fahrenheit है, तो यह जो range में बता रहा हो ना, यह clinical thermometer की है, याद रखना, अब चलिए activity 3.2 करते हैं, इसके अंदर हम thermometer की reading लेंगे, let us learn how to read a thermometer, first note the temperature difference indicated between the two bigger marks, तो चलिए मैं आपको थोड़ा diagram से दिखाता हूँ, कि कैसे हमको क्या करना है, तो यह मैंने thermometer की एक photo खीच ली है, थोड़ा zoom करके, ताकि आपको सारी चीज़े clearly दिख सके, अब जानते हूँ उपर वाला जो scale है, उसमें reading हमको degree Celsius में मिलेगी, पहला काम हमको यह करना है, कि जिस scale पे हमको reading लेने हैं, चलो degree Celsius भी जैसे मालो लेनी है, तो उसमें एक तो marking की गई, जैसे 37, 38, 39, यह सब क्या है, डिगरी Celsius, 37 डिगरी Celsius, 38 डिगरी Celsius, 39 डिगरी Celsius, अगर mercury आकर यहाँ पर रुकेगी, अब तो हम सीधे बता दें, यहाँ रुकी तो मतलब क्या देंगे 37 डिगरी Celsius, लेकिन जरूरी है कि यही वाली लाइन पर आ रहा है, तो यह वाला कितना temperature होगा, यह हम कैसे निकालेंगे, तो पहले यह देख लो जो आपको दिया हुआ है, marking उसके बीच में कितना डिगरी बनना है, यानि यह जो बड़ी वाली लाइन है, और यह वाली जो बड़ी लाइन है, इसके बीच में कितन और छोटी लाइन के बीच में कितने डिगरी celsius का gap है, कैसे निकालोगे, तो चली वो देखते हैं, तो इस तरीके से हमारा यह 37 और 38 degrees celsius है, इसके पीच में चोटी चोटी लाइन है, अब हमкоं छोटी लाइन के बीच का gap निकालना है कि यह कितने डिगरी celsius का है, तो उसके आपको क्या करना पड़ेगा ये देख लो कि ये जो हमारा 37 से 38 डिग्री के बीच में यानी 1 डिग्री जो बनना है इस 1 डिग्री के कितने टुकड़े किये गए है चोटी लाइन से अब चोटी लाइन में ये वाली जो लाइन है वो भी आ रही है और ये बीच वाली लाइन इसको भी हम काउंट कर रहे है ठीक है तो दोखो एक डिविजन तो ये बनना है ठीक है ये 1 दे देते हैं और एक इसकेस के बीच में ये 2 दे देते हैं इसी तरह से ये 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 यानि 37 से 38 डिगरी Celsius की बीच है वन डिगरी के गैप है इस वन डिगरी के गैप को हमने छोटी छोटी लाइन से 10 टुकडे कर दिये हैं अब एक टुकडे के हमको वैलू निकालनी है तो टोटल हमारे 10 डिविजन को मिला लें यानि यहाँ 1 से लेके 10 तक पूरा मिला लें तो यह किसके बाराबर है 1 डिगरी Celsius के यही गैप है यही डिफरेंस है 37 और 38 के बीच में एक डिविजन की वैलू हमको निकालनी है कि एक जो गैप है छोटी लाइन के बीच का वो कितने डिगरी Celsius का है तो हम क्या करेंगे 10 से डिवाइड कर देंगे जैसे कि आप मैट्स में करते हो 10 डिविजन की वैलू 1 डिगरी तो 1 डिविजन की 1 बाइ 10 डिगरी Celsius और 1 बाइ 10 क्या होता है 0.1 डिगरी Celsius इसका मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक जो temperature का gap है वो 1 डिगरी Celsius का है और छोटी line कोई से भी दो छोटी line ले लो इनके बीच का जो gap है वो 0.1 डिगरी Celsius का है अब मालो मरकरी की reading इस तरह से चलते हुए आके यहाँ पर रुकी तो बताओ कितना डिगरी Celsius है कैसे बताओगे तो हम जानते है इसके बीच का जो gap है अभी हमने निकाला 0.1 डिगरी Celsius का यहाँ से यहाँ के बीच का भी हमारा 0.1 होगा इसके बीच में 0.1 डिगरी का और इसके बीच में 0.1 डिगरी का यानि 37 तक तो चलेंगे ही साथी साथ ये जो 0.1, 0.1, 0.1, 0.1 है इनको भी count कर लो तो total 4 है तो 0.1 को 4 से multiply कर देंगे आपका 0.4 आ जाएगा यानि यहां तक तो हमारा 37 degree Celsius है और यहां से यहां तक का जो है वो 0.4 degree Celsius है तो total value कितनी आ जाएगी 37 degree Celsius plus 0.4 degree Celsius इनको add करोगे तो 37.4 degree Celsius आ जाएगा यह इतना complicated नहीं है यह तो मैंने पूरा calculate करके बताया अब simple way मैं आप कैसे करोगे थोड़ा सा वो देख लो तो जिस scale पर भी measure कर रहे हो पहला काम आपको यह करना है कि छोटी line के बीच का gap निकाल लेना है जैसे यहां पर 0.1 आ गया अब क्या करो जहां पर भी आके रुक रहा है यह mercury मालो आके यह यहां पर रुकी तो अब यहां तक जितनी छोटी line उसको count कर लो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 वाली पर आकर रुकी तो बस 7 को जो हमने एक division की value निकाली थी 0.1 degree Celsius इससे multiply कर देंगे तो आपका 0.7 degree Celsius आ जाएगा तो यहां तक तो 37 तक चला था उसके बाद इतने की जो value है वो हमने निकाली है तो आ जाएगा 37.7 degree Celsius यहां तक पूरा-पूरा चला है वो और उसके बाद जो छोटी-छोटी line cover कर रहा है उसको count करके division की जो value उससे multiply कर दो फिर जो आए point लगा उसके साथ में लिख दो तो 37.7 degree Celsius हो जाएगा इस तरह से आपको temperature की reading करनी है यह तो degree Celsius का हो गया थोड़ा सा Fahrenheit का भी देख लेते हैं अब यहां पर जैसे मालो यह वाली line हम ले लेते हैं यह आपका 100 degree है यह 2 लिखा है इसका मददब 102 degree है अब क्योंकि जगें नहीं रहती नहीं इतनी मालो यहां 102 लिखते हैं तोड़ा mix up हो जाता तो इसलिए short में लिखा गया है वरना यह 2 degree Fahrenheit नहीं है बलकि 102 degree है अचा छोटा लिख दें तो दिखेंगा नहीं बड़ा लिख दें तो क्योंकि इतनी जगें नहीं है सही सा आ नहीं पाएगा इसलिए short में लिखा जाता है तो यह आपका 100 है अब आपका 100 है और यह 102 है तो 101 कहा गया तो यह बीच में जो छोटी वैली लाइन से थोड़ी से बड़ी दिख रही है यह आपके 101 की है क्यों नहीं लिखा वही रीजन है क्योंकि लिखते तो बड़ा mix-up हो जाता थोड़ा दूर दूर चीज़े रहती है तो साफ दिखती है तो अब इसमें देखो अब इनके बीच का gap अगर मैं पूछू कितने का है तो 1 degree Fahrenheit का है भाई 100 और 101 में कितने gap है अब इन छोटी वाली लाइन की बीच में कितने gap है हम कैसे निकालेंगे तो पहले यह देख लो कि यह जो पूरा 1 degree Fahrenheit है चोटी लाइन इसको कितने टुकड़े में बाट रही है भाई यह पूरी हमारी लाइन है यहां से यहां तक यह 1 degree Fahrenheit बनाएगी अब चोटी लाइन इसके कई टुकड़े कर रही है तो एक टुकड़ा तो यहां से यहां तक का होगा यह 1 पीस हो गया सेकेंड पार्ट यह हो गया थर्ड पार्ट यह division कह सकते हो यह हो गया यह 4th division और यहां से यहां तक यह 5 division यानि छोटी लाइन इस पूरे 1 degree Fahrenheit का पांच टुकड़े कर रही है तो 5 division इक्वल 1 degree Fahrenheit तो 1 division बराबर हो जाएगा 1 upon 5 degree Fahrenheit का 1 upon 5 आपका 0.2 होता है तो 0.2 degree Fahrenheit यानि एक जो छोटी लाइन है वो आपका 0.2 degree Fahrenheit को शो करेगी जैसे हमने डिग्री Celsius में किया था ठीक उसी तरीके से हम कर लेंगे कि Mercury मालो जैसे आकर यहां पर रुका तो भाई यहां तक तो 100 degree Fahrenheit है बाकी यह जो पूरा इतना हिस्सा है यह कितना है इसके लिए हम क्या करेंगे कितनी छोटी लाइन कवर हो रही है वो count कर लो तो यह 1, 2, 3 बस यहां तक जा रही है क्योंकि यहीं तक आके यह पहुच रही है तो तीन छोटी लाइन कवर हो रही है और जो division है हमारी उसकी value क्या है 0.2 degree Fahrenheit तो 3 multiply हो जाएगा 0.2 degree Fahrenheit से तो 3, 2, 6 आ जाएगा 0.6 degree Fahrenheit और 100 तो यहां तक था ही यानि इसकी reading हम क्या बताएंगे 100.6 degree Fahrenheit simple समझो जहां तक का number दिया है वो तो आपको लिखना ही है उसके बाद जो बढ़ा हुआ हिस्सा है वो छोटी line count करके हम निकालेंगे और छोटी line की counting कितनी होगी उसके लिए हमको division की value निकालनी पड़ेगी और वो कैसे निकालना है मैंने आपको बताई दिया कि एक division की value क्या है और कितनी छोटी line cover हो रही है division की value से जितनी छोटी line cover हो रही उससे multiply कर देंगे फिर जो बड़ी बाली line की value थी जैसे आपर 100 degree है और जो छोटी line वाला जो cover कर रहा है जो कि यहाँ पर 0.6 है इनको add कर लेंगे तो 100.6 degree Fahrenheit आ जाएगा अगर मालो आके मरकरी यहां रुकती तब आप कितना बताते है वही छोटी line हम count करते 1, 2, 3, 4 4 छोटी line है और एक division कितने का है 0.2 degree Fahrenheit का 4208, 0.8 degree Fahrenheit हो जाता तो यह 100 तक तो है ही 100.8 degree Fahrenheit अब चली practice के लिए एक और कोशन कर लेते हैं कि जैसे मालो मरकरी यहां पर आके और यहां रुकती है अब बताओ यह कितना degree Fahrenheit है यह आप से पूछा जा रहा है यानि नीचे वाली scale हम देखेंगे तो यह हमारा 104 है उसके बाद यह जो थोड़ी से बड़ी line है यह 105 दिखाएगी और यह आपका 106 लिखाई हुआ है तो देखो यहां तक तो 105 हो गया अब यह जो इतना हिस्सा बढ़ा है उसको हमको count करना है और एक छोटी line अभी हमने निकाला था Fahrenheit वाली scale में 0.2 को show करती है तो 105 यहां तक और उसके बाद 0.2 तो इसकी value आ जाएगी 105.2 degree Fahrenheit तो जो चीज मैंने आपको करकी दिखाई वही सारी चीज यहां पर लिखी हुई Also note down the number of divisions shown by smaller marks तो सबसे पहले gap निकाल लेना है कि जो बड़ी-बड़ी values दी है उनके बीच में कितने का gap है अब जैसे माल लो जो बड़ा-वाला mark है वो read कर रहा है 1 degree और 5 division है उनके बीच में छोटी-छोटी line के तो 1 small division कितना हो जाएगा 1 by 5 जो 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 0.2 degree Celsius होता है तो यह thermometer तो thermometer depend करता है अगर माल लो आपके thermometer में 5 divisions दिए हुए हैं degree Celsius में तो आपका यह 0.2 degree Celsius का आ जाएगा जो thermometer मैंने आपको फोटो में दिखाया था उसमें 10 divisions थे अब temperature आपने से पहले आपको क्या करना है थर्मोमीटर को धो लेना है preferably with an antiseptic solution अगर आपके पास antiseptic solution है तो वो ज़्यादा बहता है उससे धोना है अब यह antiseptic solution कहां मिलेगा यह normal आपको मार्केट में मिल जाएगा डिटॉल का भी आता है वो जो brown color का आता है बोटल में liquid वह ही आपका antiseptic solution होता है तो उससे धोलो नहीं तो हम generally क्या अगरते है पानी से धोलेते है उससे भी काम चल जाएगा उसको मस्बूती से पकड़ लो और जटके दो यानि कहते हैं थर्मोमीटर को जटक लो तो आपको इस तरह से जटक लेना है अच्छा जर्क से क्या होगा जटकने से क्या होगा जो mercury के level है वो down हो जाएगा यानि mercury के जो line बनने ही थी ना चमकती हुए जो thread बनना था वो bulb की तरफ move करने लगेगा जितना आप जटकोगे तो temperature नीचे की तरफ जाने लगेगा यानि mercury को जो level है वो down होने लगेगा कब तक जटकना है जब तक वो 35 degree Celsius से नीचे न चला जाए जब 35 degree Celsius से नीचे चला जाए तो फिर जो bulb वाला हिस्सा है उसको अपने टंग के नीचे रखना है एक मिनट के बाद thermometer को बाहर निकालो और reading को note करो जो भी reading आपको मिलेगी कैसे reading लेनी है वो सारा मैंने आपको दिखाई दिया थर्मोमेटर देख कि आप कैसे बताओ कितना degree Celsius या कितना degree Fahrenheit है तो जो भी आएगा वो आपके body का temperature है अब temperature को हमेशा आपको unit के साथ दिखाना है ऐसे नहीं कि आपने कहा दिया 37 है अब 37 क्या है भी या degree Celsius है, degree Fahrenheit है, क्या है अब जैसे कि इंडियन सिस्टम के अंदर हमको degree Celsius यूज़ करना है तो degree Celsius में बताना पड़ेगा तो नापने के बाद आप बताओ कि आपके body के temperature कितना है अच्छा उपर भी कुछ चीजें नहीं उसको थोड़ा सा पहले देख लेते है precaution to be observed while using a clinical thermometer तो clinical thermometer को use करने के लिए कुछ चीजें आपको ध्यान रखना है कैसे use करना है वो जान लो पहली बाद thermometer को धो लेना है यूज करने से पहले बहतर यह है कि antiseptic solution से धोय जाए इस बात का आपको ध्यान रखना है कि mercury को जो level है वो 35 degree Celsius से नीचे हो नापने के बाद जो reading आएगी उसको आपको कैसे देखना है read the thermometer keeping the level of mercury along the line of sight यानि आपके बिल्कुल सामने एक सीधान में आपको thermometer को रखना है ऐसा नहीं कि दाए माय से देख रहे हो तिर्शा करके देख रहे हो बलकिल बिल्कुल सामने सीधा देखना है जैसे कि यहाँ पर image दी है correct method of reading का क्लिंग का thermometer तो देखो इसके आँख के सामने बिल्कुल thermometer को रखा है ऐसा नहीं कि इधर रख दिया साइट से देख रहे है या इधर रख दिया बिल्कुल सामने रखना है thermometer को आपको बहुत साफधानी से handle करना है अगर इक इसी hard object से ठकरा जाएगा तो तूट सकता है एक बात का और ध्यान रखना है कि thermometer को आपको उसके bulb से नहीं hold करना है जब उसकी reading ले रहे हो जैसे यहाँ पर इसने देखो इसके glass वाले हिस्से को पकड़ा है इस वाले हिस्से को touch नहीं करना है जब reading ले रहे हो क्योंकि जब touch करोगे तो आपके जो fingers का जैसे fingers आप touch कर रहे हो तो finger का जो temperature है उसकी reading लेने लगेगा तो हो सकता है यहाँ पर जो mercury का level है वो आगे पीछे हो सकता है अब जो normal temperature होता है human का वो 37 degree Celsius होता है यानि अगर आप healthy हो बुखार वगर आपके नहीं है कोई बीमारी नहीं है तो आपका 37 degree Celsius के आसपास temperature रहेगा इसको normal माना गया है इस बात को note करना है कि temperature को हमेशा उसकी unit के साथ दिखाना है अब पहिली ने अपने body के temperature को measure किया अब उसको एक चिंता हो गई कि उसने जो temperature measure किया ना तो वो exactly 37 degree Celsius नहीं आ रहा है हो सकता है थोड़ा से कम आ रहा हो या थोड़ा से जादा आ रहा हो लेकिन यहाँ पर लिखा है कि जो normal temperature वो 37 degree Celsius होना चाहिए इसका तो थोड़ा से कम जादा है तो चली पहिली को इस बात को समझाते हैं कि इसकी में कोई चिंता की बात नहीं है यानि थोड़ा कम जादा हो सकता है तो चली एक्टिविटी करते है एक्टिविटी 3.3 मेजर करो body temperature of your friends कम से कम 10 दोस्तों को ले लो और उनके body के temperature मेजर करो फिर इस table के अंदर आपको भर देना है यहाँ पर नाम लिख दो यहाँ पर temperature लिख दो तो चली मैं आपको थोड़ा example के लिए बता देता हूँ जैसे मालो एक आपका friend है सुमित उसका temperature अपने नापा आया 37.2 degree Celsius एक दोस्त आपका है राहुल उसका नापा तो आपका है 36.8 degree Celsius तो देखो यह exact 37 नहीं है यहाँ पर 37 से थोड़ा से जादा है 0.2 degree और यहाँ पर 37 से थोड़ा कम है तो क्या यह लोग बीमार है ऐसी बात नहीं है जैसे मैंने आपको बता है कि 37 से थोड़ा से कम जादा हो सकता है उससे कोई tension की बात नहीं है तो दस दोस्तों का आपको temperature measure कर लेना है clinical thermometer से और observation को record करना है क्या हर बंदे का जो temperature है वो 37 degree Celsius आया है तो ऐसा जरूरी नहीं है कि हर किसी का temperature 37 degree Celsius आया हो यह थोड़ा से जादा यह थोड़ा से कम आ सकता है अच्छली वाट वी कॉल normal temperature is the average body temperature of the large number of healthy person अच्छा यह जो value आई 37 degree Celsius कैसे आई बहुत जादा जो healthy लोग थे जो बीमार वागरा ना हो उनका temperature हमने नाप लिया तो किसी का थोड़ा से कम जादा आया तो उसका जब average हमने निकाला average निकाला मैस से पड़े हो गया न कि सारी value को हम add कर देते हैं और उसके बाद जितने लोगों का हमने sample लिया था उससे डिवाइड कर देंगे तो average value आ जाएगी तो बहुत सारे healthy लोगों का temperature नाप लिया गया फिर उसका average निकाला गया तो 37 degree Celsius आ गया तो यहां से यह पता चला कि अगर कोई आदमी healthy है कोई बीमारी नहीं है खास और से fever गयरा जुकाम इस तरह से नहीं है तो उस case में आपका 37 degree Celsius होगा इससे थोड़ा से कम जादा हो सकता है टेंशन की बात नहीं है अब जो clinical thermometer है उसको इस तरह से design किया गया है कि वो इंसान की body का temperature measure करे क्योंकि human body का जो temperature है वो आम तोर से 35 degree Celsius से ना कम जाता है ना 42 degree Celsius से जादा जाता है इसलिए हमने 35 से लेके 42 तक उसमें marking की है कि 35 से कम नहीं जाएगा 42 से जादा नहीं जाएगा तो दिखाने के ज़रती क्या है तो यही reason है कि थर्मोमेटर की जो range होती है clinical thermometer की वो 35 degree से लेके 42 degree Celsius होती है अब बूजो तो है शरारती उसको एक naughty सा idea है शरारत भरा idea है वो यह चाहता है कि जो गरम दूध है उसका temperature measure करें इस clinical thermometer से पहेली ने उसको रोग दिया कि ऐसा मत करो अच्छा ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए क्योंकि जैसे मैंने आपको बता है कि जो clinical thermometer है वो human body के temperature को measure करने के लिए बनाए गया है तो सिर्फ उससे human body के temperature को measure करना है और किसी चीज का measurement नहीं लेना है कि चलो चाह कितनी गरम है ना पले बरफ कितनी ठंडी है ना पले यह नहीं करना है तो यहाँ पर एक caution है एक साफधानी वाले चीज़ है अब दरह देखो do not use a clinical thermometer for measuring the temperature of any object other than human body human body के लावा कोई भी और चीज़ का measurement नहीं करना है also avoid keeping the thermometer in sun or near a flame और एक बात का ध्यान रखना है thermometer को आपको धूप में नहीं रखना है या flame आग वगरा जली उसके करीब नहीं रखना है इससे क्या होगा यह तूट जाएगा क्योंकि देखो एक range है अगर उससे ठंडा होगा तो एक concept होता है contraction और expansion जो कि higher glasses में आप पढ़ोगे उसकी वज़े से यह तूट जाता है क्योंकि उसका temperature काफी जाधा होता है और यह thermometer उसको नाप नहीं पाएगा तूट जाएगा वो अलग से तो यह था इस topic के अंदर I hope आप समझ गयोगे किस तरीके से हम thermometer से reading लेते हैं तो इस वीडियो को हम यहीं end करते हैं लिंक भी है वहाँ से आप विजिट कर सकते हो और नीचे आओक तो class 7 math की chapter wise playlist का लिंक आपको मिल जाएगा जिस chapter की वीडियो देखनी है उसके नीचे दिये होई link पे click करोगे तो इस chapter की playlist ओपन हो जाएगी इसी तरह और भी subject के playlist का लिंक आपको मिल जाएगा